इस वीडियो में जो हम यूएफा चैंपियंस लीग का मैच कवर करने वाले हैं वो रहेगा Inter Milan vs Liverpool के बीच। मैच का वेन्यू होगा मिलान। रात में 1:30 AM पे मैच स्टार्ट होने वाला है। तो दोस्तों ये राउंड ऑफ 16 का फर्स्ट मैच है जो कि इंटर मिलान के घर में और दूसरा मैच होगा लिवरपूल के घर में। अगर मैं आपको ग्रुप स्टेज दिखाऊं तो लिवरपूल ने अपना ग्रुप टॉप किया था और इन्होंने छः के छः मैचेस जीते थे इस ग्रुप में। छः मैचेस में सत्रह गोल मारे थे, सिर्फ छः गोल कंसीड किए थे और अट्ठारह इनके पॉइंट थे। यानी कि इनके ग्रुप में आप कंपटीशन देखिए, एटलेटिको मैड्रिड अच्छी साइड, एफसी पोर्टो अच्छी साइड और एसी मिलान जो कि इंटर मिलान के राइवल्स है, सीरिया की एक दूसरी टॉप साइड है, वो भी इनके ग्रुप में थी। इसके बावजूद लिवरपूल ने इतना अच्छा खेला था, डोमिनेट किया था अपने ग्रुप को। इंटर मिलान ने रियल मैड्रिड के पीछे नंबर सेकंड पोजीशन में फिनिश किया था। इस ग्रुप में नंबर वन में रियल मैड्रिड थी, सेकंड में ये थे, देन शेरिफ और शाख्तर दोनेत्स्क थी। छह में आठ गोल स्कोर किए थे, पांच कंसीड भी किए थे और दस इनके पॉइंट थे, यानी कि ठीक ठाक इनका परफॉर्मेंस रहा था। अब लिवरपूल के मैं आपको एक फैक्ट बताता हूँ, वो ये है कि Liverpool have won their last six matches in Champions League. वो मैंने बता दिया, ये जो छः के छः मैचेस इस ग्रुप के हुए थे लिवरपूल ने जीते हैं। और ये दोनों टीम्स ना अपनी अपनी लीग की, यानी कि अपनी अपनी जो कंट्री है वहाँ की one of the best side मानी जाती है। इंटर मिलान करेंटली वहाँ टाइटल चैलेंज में और लिवरपूल आप जानते हैं प्रीमियर लीग में टाइटल चैलेंज में alongside Manchester City and Chelsea. फिलहाल इस मैच में वैसे तो इंटर मिलान का होम मैच होने वाला है, बट मेरे अकॉर्डिंग लिवरपूल एक फार बेटर टीम है इंटर मिलान के कंपैरिजन में। ऑल्दो इंटर मिलान को भी हम अंडर एस्टिमेट नहीं कर सकते, उनके पास भी क्वालिटी है, बट लिवरपूल जिस तरह की फॉर्म में लीग में नेक्स्ट लेवल फॉर्म में चल रही है, चैंपियंस लीग में मैंने आपको बताया लगभग सारे मैचेस, मतलब सारे ही मैचेस जीती है ग्रुप स्टेज में, तो जितनी अच्छी वो फॉर्म में, जितने वर्ल्ड क्लास वो प्लेयर है, मेरे अकॉर्डिंग यहाँ पर Liverpool clear cut favourite team होने वाली है। ऑल्दो दोस्तों ये चैंपियंस लीग का मैच है, नॉकआउट फिक्सचर का पहला लेग है, इंटर मिलान को भी हल्के में नहीं लेना है, ये पूरी तरह से अपसेट प्रोड्यूस कर सकती है अपने घर में। बट स्मॉल लीग में तो हम लिवरपूल को ही फेवर करके टीम बनाएंगे अपनी, लेकिन अगर आप ग्रैंड लीग खेल रहे ना, श्योरली कुछ कॉम्बिनेशन इंटर मिलान और कुछ ड्रॉज वाले, जैसे कि one one draw, goalless draw, ऐसे कॉम्बिनेशन भी जरूर ले आना, बिकॉज ये रिजल्ट ना किसी भी साइड जा सकता है। फिलहाल स्मॉल लीग में हम लिवरपूल को ही फेवर करने वाले हैं। तो अभी प्रोबेबल लाइनअप पे हम आते हैं। उससे पहले एक चीज़ कहना चाहूँगा, इस मैच की फाइनल स्मॉल लीग टीम और सभी फुटबॉल मैचेस हम Telegram Channel में कवर करते हैं, उसका लिंक या तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा या आपको मिलेगा टॉप पिन comment में, वहां से जुड़ के आप मेरे Telegram Channel से ज्वाइन कर सकते हैं। 4300 के आसपास सब सारा चैनल आपको मिल जाएगा। तो प्रोबेबल लाइनअप पे आते हैं, पहले लिवरपूल की बात करते हैं। तो ये फेवरेट्स होंगे, मैं इनके मैक्सिमम प्लेयर पिक करूंगा स्मॉल लीग में, यानी कि सिक्स या सेवन प्लेयर मैं इनके पिक करूंगा और अपोनेंट के पिक करूंगा फोर या ज़्यादा से ज़्यादा फाइव प्लेयर्स। तो फिलहाल इनकी इलेवन देखते हैं। एलिसन बेकर होंगे इनके गोलकीपर, चार इनके डिफेंडर है, ट्रेंट अलेक्जेंडर आर्नोल्ड, कोनाटे, यहाँ पे कोनाटे वाले प्लेस में मैतिप भी खेल सकते हैं, वर्जिल वैन डाइक और एंडी रॉबर्टसन। फिलहाल किसी एक टीम को अगर क्लीन शीट के लिए बैक करना होगा मैं लिवरपूल को ही करूंगा, बिकॉज Inter मिलान के क्लीन शीट का मुझे थोड़े कम चांसेस लग रहे हैं जिस तरह के लिवरपूल के अटैकर्स फॉर्म में उसे देखते हुए। तो अभी के लिए मेरे अकॉर्डिंग पोजीशन भी लिवरपूल डोमिनेट कर सकती है, तो मैं इनके ही मैक्सिमम डिफेंडर पिक करूंगा। इन चार में मैं आपको सजेस्ट करूंगा मिनिमम तीन डिफेंडर तो आप लिवरपूल के पिक कीजिए कीजिए। और इनके डिफेंस के बाद इतनी ज़्यादा क्वालिटी है, मैं आपको इतने में लिवरपूल के मैचेस कवर कवर करता हूँ, आपको शायद नॉलेज हो ही गई होगी अच्छी खासी। अलेक्जेंडर रॉबर्टसन वर्ल्ड के दो बेस्ट फुल बैक्स में काउंट होते हैं, बहुत गोल असिस्ट ये दोनों बंदे करते हैं। इवन अलेक्जेंडर आर्नोल्ड को तो आप स्मॉल लीग में भी स्मॉल लीग में वाइस कैप्टनसी दे सकते हैं। ये बंदा फ्री किक लेता है, कॉर्नर किक लेता है, गोल्स करता है, असिस्ट करता है, दो गोल दो असिस्ट है, चांस क्रिएट और डिफेंसिव पॉइंट, क्लीन शीट होने में उसके पॉइंट, एक बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है। तो अलेक्जेंडर आर्नोल्ड हो गए, रॉबर्टसन हो गए, दोनों मस्ट पिक हैं। थर्ड में वैन डाइक के साथ जाऊंगा, हेडर्स में कभी भी गोल लगा सकते हैं, हेडर्स में बहुत ज़्यादा सॉलिड है, पासेस भी करेंगे और डिफेंसिव वाइज भी अच्छे हैं, क्लीन शीट होने में प्लस ट्वेंटी उसके भी देने वाले हैं। तो ये मेरी टॉप थ्री चॉइस है। अगर मेरे को चारों पिक करने हुए तो कोनाटे या मैती में जो खेलेगा मैं उसको भी ऐड कर दूंगा। फिलहाल मिनिमम तीन तो मैं श्योरली रिकमेंड करने वाला हूँ। अब मिडफील्ड से पहले फॉरवर्ड देख लेते हैं। मो साला, डियागो जोटा और साडियो माने तीनों ही मस्ट पिक रहेंगे अगर ये फॉरवर्ड थ्री खेलते हैं तो। साला बताने की जरूरत नहीं है, करंटली आप इनको लिवरपूल का ही नहीं वर्ल्ड का भी one of the best player में काउंट कर सकते हैं। 16 गोल 9 असिस्ट कर चुके हैं, ऑन पेनाल्टीज होंगे, एक डिफॉल्ट कैप्टनसी ऑप्शन होंगे इस मैच में। माने बहुत बहुत अच्छी फॉर्म में गोल असिस्ट करके करते हैं रेगुलर, और अभी ये एफकॉन भी जिता के आ रहे हैं अपनी कंट्री सेनेगल को। और जोटा भी बहुत अच्छी फॉर्म में, बारह गोल ये भी मार चुके हैं, एक असिस्ट है। और अभी आई थिंक लास्ट या लास्ट टू लास्ट मैच में एक मैच में दो गोल इन्होंने स्कोर किए थे। तो साला हो गए, जोटा हो गए, माने हो गए, ये तीनों अनड्रॉपेबल है, तीनों ही मस्ट पिक रहने वाले हैं। अब मिडफील्ड में ना हमारे पास एक स्पॉट बच रहा है, बिकॉज मैं तीन डिफेंडर पिक कर रहा हूँ, तीन फॉरवर्ड पिक कर रहा हूँ। तो ये हेंडरसन, फाबिनियो, थियागो में किसी एक को पिक करना है। अभी के लिए हेंडरसन को मैं पिक नहीं कर रहा हूँ, इंजरी से कम कर रहे हैं, मे बी हो सकता है जल्दी सब्सिट्यूट हो जाए। प्लेयर बहुत क्वालिटी है, इसमें कोई शक नहीं है, ओपन प्ले से गोल असिस्ट कर सकता है, बट अभी के लिए मैं फाबिनियो या थियागो में किसी एक के साथ जाऊंगा। फाबिनियो, थियागो दोनों ऐसे प्लेयर है विदाउट गोल असिस्ट आपको 25 से 30 पॉइंट दे देते हैं, बट अभी के लिए मैं स्लाइटली थियागो को बैक कर रहा हूँ। वैसे फैबिनियो ने पिछले मैच में एक गोल मारा, लेकिन उतना गोल स्कोरिंग के लिए नहीं जाने जाते, कभी कभी गोल्स मार देते हैं। लेकिन थियागो ना मोस्टली मैचेस में 40 प्लस पॉइंट देने में भी केपेबल है विदाउट गोल असिस्ट। आप इनको टॉनी क्रूज से कंपेयर कर सकते हैं, ऐसे ही प्लेयर हैं, बहुत चांस क्रिएट करते हैं, बहुत पासेस करते हैं, थोड़ा बहुत डिफेंसिव वर्क भी करते हैं। नहीं तो आप चाहे फेबिनियो के साथ भी जा सकते हैं, ये भी मोस्टली मैचेस में 25 से 30 से पॉइंट दे देते हैं विदाउट गोल असिस्ट। तो यहाँ पे आपका कॉल है फेबिनियो या थियागो में करना है, बट मैं अभी के लिए थियागो के साथ जा रहा हूँ। उसका एक और रीजन मैं आपको बताऊँ, फाबिनियो का क्रेडिट है 9 और थियागो का क्रेडिट है 8.5। तो थियागो मुझे अच्छे खासे क्रेडिट बचा के भी दे रहे हैं, मे बी इस मैच में मुझे क्रेडिट प्रॉब्लम भी हो सकती है, लेकिन यहाँ पे आप अपना कॉल ले सकते हैं। तो ये लिवरपूल की प्रोबेबल 11 थी, लगभग सभी चीज़ें मैंने यहाँ से आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी। फिलहाल ये इनके सीजन के स्टेट हैं, ये प्रीमियर लीग के स्टेट है, मैंने चैंपियन लीग के स्टेट नहीं लिखे हैं। अपोनेंट की बात करने से पहले फिर रिमाइंड दिला दूं, इस मैच की फाइनल स्मॉल लीग टीम और सभी फुटबॉल मैचेस हम Telegram Channel में कवर करते हैं, उसका लिंक या तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा या आपको मिलेगा टॉप पिन comment में, वहां से जुड़ के आप मेरे Telegram Channel से ज्वाइन कर सकते हैं। 4300 के आसपास सब सारा चैनल आपको मिल जाएगा। अब हम बात करते हैं इंटर मिलान की, तो वाकिम कोरिया और गोसेंस जो इनकी न्यू साइनिंग है ये दोनों बाहर हैं और बरेला सस्पेंडेड होने वाले हैं। तो इनकी इलेवन देखते हैं। सामिर हैंडनोविच इनके गोलकीपर इंपॉर्टेंट होंगे, इनको मैं श्योरली रिकमेंड करूंगा because I think Liverpool ज़्यादा अटैक करेगी, तो हैंडनोविच आपको अच्छे खासे सेविंग पॉइंट्स इस मैच में दे सकते हैं। थ्री इन द बैक में खेलते हैं मिलान स्क्रीनियार, डिवराय और बेस्टोनी इनके तीन सेंटर बैक है, साथ ही जो इनके राइट विंग बैक है डेंजिल डमफ्राइस, ये चारों बंदे आपको फैंटेसी प्लेटफॉर्म में मिलेंगे डिफेंस सेक्शन में। वैसे तो इनके डिफेंस में भी क्वालिटी है, बट अभी के लिए ना मैं इनके ज़्यादा मिडफील्डर और अटैकर में फोकस कर रहा हूँ, क्योंकि मैं लिवरपूल का हैवी डिफेंस ले आ रहा हूँ, तो मैं अभी के लिए मे भी इनका एक भी डिफेंडर पिक ना करूँ। स्टिल आपको किसी के साथ जाना है, स्क्रीनियार एक बहुत अच्छे ऑप्शन है जो हेडर्स में भी बहुत अच्छे हैं, तीन हेडेड गोल इन्होंने सीरिया में मारे इस सीजन और ये डिफेंसिव वाइज भी अच्छे हैं। नहीं तो आप चाहे डमफ्राइज के साथ भी जा सकते हैं, डमफ्राइज अटैकिंग डिफेंसिव वर्क दोनों करने में केपेबल है, जिस पोजीशन से खेलते हैं ना वहाँ से गोल असिस्ट भी करते हैं। अभी सीरिया में इन्होंने तीन गोल तीन असिस्ट भी किए हैं, तो डमफ्राइज हो गए या स्क्रीनियर हो गए, मे बी आप इन दोनों में किसी एक के साथ जा सकते हैं। वैसे बेस्टोनी डिवराई भी हेडर लगा सकते हैं, लेकिन सबको लेना पॉसिबल नहीं है। तो अभी के लिए वैसे तो मैं एक भी डिफेंडर इंटर मिलान का पिक नहीं कर रहा हूँ, मे भी आपको चूज करना है, आप डमफ्राइज या स्क्रीनियर के साथ जा सकते हैं। क्या भरोसा इंटर अपने घर में एक रैंडम क्लीन शीट रख लिया, एक गोललेस ड्रॉ करा बैठे, तो उस केस में डिफेंडर अच्छे खासे पॉइंट हमें दे सकते हैं। मिडफील्ड में ब्रोजोविच मोस्टली मैचेस में 20 से 25 सेव पॉइंट देने वाला प्लेयर है, डिफेंसिव मिडफील्डर है, अच्छे टैकलिंग इंटरसेप्शन स्टेट है, तो एक डिसेंट ऑप्शन आपके लिए हो सकता है। मैं मस्ट पिक नहीं कह रहा हूँ, बट एक ऑप्शन आपके लिए हो सकता है। आपको लग रहा है कोई अटैकर फ्लॉप जाएगा, आप ब्रोजोविच के साथ श्योरली जा सकते हैं। विडल एक टाइम में वर्ल्ड का one of the top midfielder में काउंट होता था अल्टूरो विडल, बट अब दोस्तों एज हो गई ना, उतना खास रहा नहीं, तो अभी के लिए इनसे अच्छे ऑप्शन मिल रहे हैं तो इग्नोर कर रहा हूँ। मेरे अकॉर्डिंग परिसिच मस्ट पिक रहेगा, सिलेक्शन भी बहुत अच्छा है और ये जिस पोजीशन से खेलता है ना, as a left wing back खेलता है, वहां से ये बंदा गोल्स असिस्ट तो करता ही है, साथ ही अच्छा डिफेंसिव वर्क भी करता है। अगर मैं आपको लीग के स्टेट दिखाऊं तो पांच गोल एक असिस्ट है परिसिच का और अच्छे डिफेंसिव पॉइंट भी देता है, सिलेक्शन परसेंटेज भी अच्छा खासा है। तो अभी के लिए मैं यहाँ पे इवान परिसिच को तो श्योरली रिकमेंड करने वाला हूँ। हाकन चानालगलू एक और बहुत बहुत ज़्यादा क्वालिटी प्लेयर है, बहुत क्रिएटिव है ये बंदा, बहुत ज़्यादा चांस क्रिएट करता है, ऑन टारगेट लेता है, even corner kick free kick भी लेता है। इस टीम से छः गोल एक आठ असिस्ट कर चुका है सीरिया में और कभी कभी पेनल्टी भी शेयर करता है लोटारो मार्टिनेज के साथ। तो मैं यहाँ पे हाकन चानालगलू को भी रिकमेंड करूंगा मिडफील्ड सेक्शन से, क्योंकि क्या भरोसा पेनल्टी भी चानालगलू ने ले ली, कभी पेनल्टी ये लेते हैं कभी लोटारो मार्टिनेज लेते हैं, इन दोनों में कोई पेनल्टी लेता है। वैसे कभी कभी पेरिसिच विडाल वगैरह ये प्लेयर भी लेते हैं, जैको पेनल्टी नहीं लेते, बाकी ये लोग ही लेते हैं, लेकिन मैं अभी के लिए चैनल अगलू के साथ जा रहा हूँ, क्या भरोसा पेनल्टी ले ले और फ्री किक मारने में भी ये एक्सपर्ट है, तो चैनल अगलू मस्ट पिक रहने वाले हैं। अब ये जो फॉरवर्ड टू है ना, ईडन जैको लोटारो मार्टिनेज दोनों वर्ल्ड क्लास हैं, बट दिक्कत क्या है, जैको इनफॉर्म चल रहे हैं, मार्टिनेज पूरे आउट ऑफ फॉर्म चल रहे हैं, लेकिन मार्टिनेज ने अभी अर्जेंटीना के लिए ना जो वर्ल्ड कप क्वालिफाइंग मैचेस खेले उसमें लगभग हर मैच में गोल मारा है। वैसे लीग में उतनी अच्छी फॉर्म में नहीं है, स्टिल इनके टॉप स्कोरर हैं क्योंकि इनका शुरुआत ऑफ द सीजन बहुत अच्छा किया था, ग्यारह गोल्स मार चुके हैं और मे बी ये पेनल्टी में भी हो सकता है। लेकिन जो ईडन जैको है ना, इनकी रिसेंट फॉर्म बहुत बहुत अच्छी है। लास्ट एक मंथ में इन्होंने बहुत गोल्स मारे सीरिया में, आप देखेंगे दस गोल तीन असिस्ट इनके भी हैं। सेफ जाना है, अभी भी जैको रहेंगे बिकॉज इनकी रिसेंट फॉर्म अच्छी है, बट आप यहाँ पे लोटारो मार्टिनेज के साथ भी जा सकते हैं। लेकिन मैं अभी के लिए जैको के साथ गया, उसका मैं एक, एक रीजन बता देता हूँ। इनका क्रेडिट प्रॉब्लम हो रही है मेरे को मार्टिनेज को पिक करने में, ये टेन के है, ये सिर्फ नाइन पॉइंट फाइव के है, तो फिर भी आप जैको या मार्टिनेज में अपने अकॉर्डिंग डिसीजन लेना। हाँ अगर आपको लग रहा है ना दोनों फ्लॉप जाएंगे तो दोनों को पिक मत करना, बिकॉज अगर दोनों का गोल असिस्ट नहीं आना, विदाउट गोल असिस्ट ये दोनों उतने ज़्यादा पॉइंट्स नहीं देते, आई थिंक ट्वेंटी से भी शायद कम पॉइंट देंगे। तो मे बी अगर आपको लग रहा है दोनों फ्लॉप जाएंगे, लिवरपूल क्लीन शीट लाएगी, तो इन दोनों को ड्रॉप करके आप मार्सेलो ब्रोजोविच या स्क्रीनियार डमफ्राइज में किसी एक एक्स्ट्रा डिफेंडर के साथ, मतलब किसी एक डिफेंडर के साथ जा सकते हैं। तो फिलहाल ये इंटर मिलान की प्रोबेबल इलेवन थी। लगभग सभी चीज़ें मैंने यहाँ से आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी। अभी के लिए जो मेरे तीन मस्ट पिक प्लेयर है ना, हेंडानोविच है, हाकन चलालगलू है और परिसिच, ये तीन मेरे प्लेयर हैं। बाकी मैंने आपको बता दिया लोटारो मार्टिनेज, जैको में किसी एक, या या आपको लग रहा है दोनों फ्लॉप जाएंगे, दोनों को पिक ना करके ब्रोजोविच, नहीं तो आप स्क्रीनियार डमफ्राइज में किसी के साथ जा सकते हैं। बाकी एक और चीज़ कर सकते हैं, किसी को कोई इंटर मिलान फेवर कर रहा है, बहुत से बंदे हो सकते हैं रिस्क ले, तो मे बी आप चाहे दोनों ही जैको मार्टिनेज को पिक कर सकते हैं, बट ये बहुत ज़्यादा बड़ा रिस्क होने वाला है। उस केस में ना आपको साला जोटा में किसी एक को ड्रॉप करना पड़ेगा, ये भी बहुत बड़ा रिस्क होगा अपने आप में। फिलहाल ये इनके सीजन के स्टेट हैं सीरिया आगे। अभी के लिए जो मेरी प्रिडिक्शन है, मैं एक टू वन या एक टू नील लिवरपूल विक्ट्री के साथ जा रहा हूँ। ऑल्दो इंटर अपने घर में उलटफेर कर सकती है, बट ऑब्वियसली फेवरेट तो लिवरपूल ही होगी। तो ये मेरी डेमो रफ टीम है। गोलकीपर मैंने यहाँ पे इंटर के लिए, तीन डिफेंडर अभी के लिए मैंने लिवरपूल के लिए और उनके तीन बेस्ट अटैकर लिए, साला जो मेरे कैप्टन है डियागो जोटा और माने, साथ में मैंने थियागो अल्कंटारा लिए। आपके पास हाफ क्रेडिट बचता है ना, इनके प्लेस में आप फाबिनियो पिक कर सकते हैं। यहाँ मैंने हकन चैनल लिए हैं, परिसिल अभी के लिए जैको लिए, वही हाफ क्रेडिट नहीं बचा, नहीं तो मे बी मैं लोटारो मार्टिनेज भी पिक कर सकता था। अगर आपको लग रहा है जैको फ्लॉप जाएंगे, मिडफील्ड में ब्रोजोविच, डिफेंस में स्क्रीनियार डमफ्राई में किसी एक के साथ जाया जा सकता है। कैप्टन साला रहेंगे डिफॉल्ट, वाइस कैप्टनसी में आप लिवरपूल फेवर करें, जोटा, माने, ट्रेंट अलेक्जेंडर आर्नोल्ड, ये तीन बेस्ट ऑप्शन है। अगर आपको लग रहा है वन वन टू वन टाइप की स्कोर लाइन होगी, मे बी आप जैको, लोटारो मार्टिनेज, चाना लागलू जैसे प्लेयर को भी वाइस कैप्टनसी दे सकते हैं। तो ये मेरी डेमो रफ टीम थी। जो भी मेरी अपडेटेड फाइनल टीम होगी, लाइनअप आने के बाद मैं Telegram Channel में पोस्ट करूंगा, उसका लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिए।